वेल्कम टू उन्नती कम्पेटिशन क्लासेज। उन्नती कम्पेटिशन क्लासेज में आप सभी का फिर से एक बार हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे आइडम्स एंड फ्रेजिस। जिसको बच्चे कुछ बोलते हैं, इडियम्स एंड फ्रेजिस। दोनों का अर्थ सेम है, समान है। तो आपको कन्फिस होने के आपशकता बेकुल नहीं है। यह इसका पार्ट टू होगा। इसका पार्ट वन हम इस चैनल पे अप्रेड कर चुके हैं। अगर आपने वह पार्ट नहीं देखा हो तो प्लीज इस वीडियो के बाद उस पार्ट को देखना प्लीज मत भुलिएगा। देखिए जो भी मैने इडियम्स इसमें रखे हैं वीडियो में। तो यह सभी इडियम्स एक्जाम में कई बार पूछे गए हैं। तो प्लीज इसको आप तरीके से नोट करिएगा। वीडियो को बड़े ध्यान से सुनिएगा। वीडियो को बीच में पॉस करके, स्किप करके, क्लोज करके प्लीज कहीं जालेगा मत। तो प्रीज आप इस वीडियो को पड़े ध्यान से देखिए, नोट्स बनाईए, नोट्स को याद करिए, इस वीडियो को एक बार और प्रेल करना, अपने नोट्स को उसके साथ टैली करना, ठीक है? चलिए, बढ़ते हैं आगे, अपने पहले एडियम्स की तरफ, अपने पह करते हैं, अगर आपकी कोई यात्रा का भी लंबी है, अगर आप बाए ट्रेन या बाए बस जा रहे हैं, तो आपके साइड में अगर एक अन्नन परसन बैठा हुआ है, जिसे आप नहीं जानते हो, आपका रस्ता बहुत लंबा है, तो उसमें से कोई ना कोई एक अपनी करने शुरू कर देते हो, हाँ सर आप कहा जाएंगे, जी मैं वहाँ जावेंगा, अच्छी, वह आप से कुछ पूछेगा, तो इस तरह से चुपी को ब्रेक करना, क्या कराता है, ब्रेक दा आइस, भई बात्चित के सुरुवात खोई तो करता होगा न, हाँ कुछ लोग हो करते हैं, बट कुछ लोग होते हैं, थोड़े से मतलब के सुरुष होते हैं, थोड़े को समाजित होते हैं, बोलो, कुछ लोगे यसे बात खेर देते हैं, जैसे गर्मी बहुत हो रही है, गर्मी तो बहुत हो रही है, पेटा सही कह रहे हो, तो यहाँ पर बात्चित का सुर कनवर्सेशन्स या इंटरेक्शन्स, एक जोग के माध्यम से क्या करा, प्रॉफेसर ने जो सालेंस उसको ब्रेक करने का गुरा परियास करा, उम्मीद करता हूं कि आपको यह पहला जो एडियम से वो के लिए हो गया होगा, ब्रेक दाइस का मतलब जोगता है कि सालेंस को ब्रेक करना, चुपी को तोड़ना, चाहिए किसी जोग के माध्यम से, जा किसी ऐसे रिया लाइफ के एक्जाम्पल से, कि वो आपके सांथ थोड़तर फैमियर हो जाए, जैसे हैं आप देख रहे हैं कि फोटो में आप देख रहे हैं कि दो एक गल्स और एक बॉइस दुना आपस में बैटे हुए है, बट कोई भी शुरुवात नहीं कर रहा है, कोई ये को शुरुवात करेका ऐसी बात नहीं है, इनकी भी यात्रा काभी लंबी होगी, इसलिए, अब कितनी यात्रा लंबी है, कहां जाना है, किसको कॉंसिटेर्ट बकडनी है, अलाव से स्टॉप क्या है, वो तो यही जाने है, चलिए हम बढ़ते हैं अपना आगे, अब कितनी है, तो उन्हें कुछ नहीं बता है, तो उन्हें कुछ नहीं बता है, होता हूँ, वो सिर्फ सेंटर में पहुंच जाते हैं, आदा गंटा गंटा पहले, तो लोगों से बात करते हैं, उन्हें से पूछने भी नेगेटिव आन कितनी है, कितने कुछ नस आएंगे, और अग्जाम है, तो उनकी जो प्लानिंग है, वो क्या, इस एक्जाम को लेकर अगर के एक पूवर प्लानिंग है, एक पूवर प्लान, उन्हें मदब करके कार्ड्स का घर मनाया, जैसे आप दिखते हैं, तास के पत्ते होते हैं, ये कार्ड्स हैं, और कार्ड्स का अगर हाउस आप बनाऊगे, तो ये क्या है, ये प्लान काफी पूवर प्लान होता है, कभी में हवा का जोग आता ही, आपका प्लान, आपका घर, आपके सपनों का महर डेर हो सकता है. तो without planning करके, अगर आप एक house of cards गाने बैठेंगे, तो उसका तूटना, उसका गिरना, उसका विखरना, उसका विखंडन होना लाजूई है, वो सही है. क्योंकि हमारी planning काफी पूर थी, इसलिए ऐसा हुआ, और जिनके planning काफी strong होती है, जो जाते हैं exam में देने से पहले, एक form बढ़ते हैं, form बनने के बाद में, एक target set कर लेते हैं, की sorry, sorry बच्चो, जैसे के exam आने वारा 6 मेने बच्चे में, पहले हैं, पहले एक जच्च करेंगे कि call the subject week है, जैसे किसी बच्चे का math week है, अब उसको पता है कि मेरा math week है, और time बता है में बस मार तो जो 6 मेहने, या 3 मेहने बचे में, तो वो क्या करेगा, अपना एक book purchase करेगा, वो को छोटे चोटे पार्ट में divide कर लेगा, मतलब एक छोटे चोटे target या goal अपने decide कर लेगा, तो वो target decide करेगा, छोटे चोटे चोटे, ठीक है, उसको वो achieve करेगा, उसके बाद वो देखेगा कि उसका एक पूरा chapter काफी अच्छे से पूरा हो गया है, ठीक है, फिर वो दूसरे chapter की तरफ बढ़ेगा, ऐसे ऐसे तरफ पर उठा करेगा, उसका एक्जाम से पहले ही, अपना एक math की पूरी भूधं से finish कर लेगा, तो उसकी planning cover नहीं है, उसका जो house है, वो cards का नहीं है, उसका जो house है, वो बनाएं पके cement से, कौन से cement से, अंबूजा cement से, या फिर कोई और cement हो सकता है, अंबूजा से मेरा कोई ऐसा नहीं कि मैंने उस का, फिरे रोगे बच्चों आपको चलिए, बढ़ते हैं आगे, अगला idiom, bone of contentions, या contention, बस अब जगड़े की फसाद, जगड़े की जड़, जगड़े की जड़ यही चीज है, जैसे कि आप देख रहे है, image में आप focus करिए, एक हटी, दो कुत्ते, एक हटी, दो कुत्ते, तो यह हटी क्या होई, इनके बीच में क्या होई, जगड़े की जड़ बन गई, जैसे दो भाई होते हैं, ठीक है, अब घर में एक ही बारा खेलने के लिए, तो एक बोले का, एक बार मुझे कुछी है, जैसे घर में एक स्कूटी होती है, दो भाई है, एक स्कूटी है, तो तो दोनों पर एक टेम पर एक हमां, दोनों में पर फिर दोगा हो रहा है। मैराल आउगा अपना काम कर गया होखा, इन मैं आउगा, इसकोती क्या होई, वह बाइक क्या होई, वह होई जगड़े की जड़ सको बहते है, इसब्जेक्ट और ओर इश्यू तो इस तरह से आप बच्छो एक्जाम्पर मनेगे, रियर लाइफ से उसे कनेट करिये, आपको सारे आइडम्स याद हो जाएंगे, सारे एडियम्स आपको याद हो जाएंगे, और यह जो एडियम्स है, SST का काफी प्यारा एडियम्स है, कई बार बोश आगया है, 2010 के बाद क से के उसमें यह सब पूछे रहे हैं, और यह जो कोश्चन पूछा गया है, यह पूछा गया MTS में, कुछी काफी बेसिक कोश्चन है, यह MTS के लिए बदगा है, तो आप याद कर लीजेगा, बहुत ही easy है, बच्चों को पता होगा, मुझे ऐसा लगता है, इसको नहीं पत तो प्लीज, पेंड़न करिए, राइट डाउन करिए, लिखिए, याद करिए, दुबारा वीडियो देखिए, चलिए, आगे बढ़ते हैं, इट हम्बल पाई, इट हम्बल पाई, टू एपॉलोजाईज हम्बली, मसलब बहुत ही, प्यार से किसी से प्राथना करना, अगर किसी भी गलती हो जाती है, वो उसको लिखिटा कर रहा है, वो माफी, शमायाजना मांग रहा है, ठीक है बच्चों? या फिर मैं आपसे समझाना चाहूँगा कि अपनी गलती को मानना, अपनी गलती को एकसेप्ट कर लेना, अभी एक ही थोड़ा सा हाल ही कि कुछ एक वाक्या है कि मैं बाईक से जा रहा था, तो साइट से मैंने यू टन लेना था, लैप टन करना था, तो वहां से एक अंकल करना था, तो मेरी भाई उनसे टच होती हुए तो उनसी बज़ गलती बेरी थी, मैंने इंडिकेटर दिया था, लेकिन वह इंडिकेटर पीछे बला बाच कर सकता है, लेकिस सामने से जो आ रहा है वह तो बहुत गया था, तो हलकी सी बादब टच नहीं होई थी, बहुत गय कुछिव बहुत है ऊपने क्लत्य करते हैं डीको कुछ फ़टी नहीं करते हैं अपनी कलती नहीं मानते तो यह खलत बात होती है तो देखो जुकने में कोई ब्राई नहीं है, जुकता वही है जिसके पास कुछ हो, ठीक है, जैसे कि होता है कि जो फूलो से भरा हुआ पेड़ी हमेशना जुकता है, तो इसी तरह से आप भी कैसा होते हैं, अगर आप अंदर से काफी pure हो, काफी genuine हो, तो automatic आपके अंदर से sorry क को ले करके कुछी गलती कर रहे हो, तो आपको अंदर से ये अवाज आएगी, कि हाहँ, यार तु ये गलत कर रहे है, तुम्हें पदा है कि तुम्हारे एक्जाम है, और तुम यहाँ पर बाहर दोस्तों के साथ पाटी कर रहे हो, स्मॉकिंग कर रहे हो, या पिर time-waste कर रह छोड़ो या मुझे नहीं करना है ठीक है जैसे कि Facebook कुछ ज़र से ज़्यादा लगना आपको पता है कि एक्जाम में यह आपको Facebook वोशन नहीं आएगा यह Facebook आपको timepage कर ला है तो छोड़ो पिए इसको वर्सव अगरा side करो वही एक्जाम करना है न तुस्रे सेत्यानी करना है तो अपनी गलती मानना मतलब क्या होता है eat humble fine चली एक्जामबल कोई ज़र देती है मैंने इसका भी मेरा target था को सुन्या था कम पड़ो अच्छा पड़ो give cold shoulder मतलब किसी को ignore करना to ignore जैसे कि आप इस रस्त में जा रहे है आपको काफी प्राणा फ्रेंड जो है जो जैसे बाचित काफी अच्छी थी एक छोटी सी बात को लेकर के आपके वीश में थोड़ी सी कहा सुनी हो गई और अच्छानाक सब देर रहे है रस्त में वह सामने स इस तरह सब याद करिए इस तो याद हो जाएगा मतलब किसी को ignore करना नजर इंदाज करना ठीक है आगे है हिट दा नेल ऑन दा है तो दू दा करेक्ट थीग इसका मतलब यह होता है तो दू दा करेक्ट थीग इस अप्रीकर आप दीख रहे हो मैं आपको उसका एक्जामपल देखे के लिए कराना चाहूंगा बच्छो तब यह आपको के लिए हो पाएगा आप इसे note करेए इसका मतलब यह हुआ बच्छो कि आपकी जो प्लान था वो सही जगए पर फिट हो गया है मतलब जैसा आपने सोचा जैसी आपने प्लानिंग करी थी सेम उस जगए पर क्या हो गया हिट दा नेल on the head जैसे कि मानों कि आपने MTS कर एक्जाम दिया है आप बच्चों मैं MTS के बढ़ाता हूँ, CECL के बढ़ाता हूँ, आपका मैं SSC का एक्जाम कियाता हूँ , बड़ एक्जाम को लेकर के मैं जरूर बुलूँगा क्यों मैं दाइट आपको जढ़ा नहीं बोल सकता है देखेया आपको कोई एक्जाम थैसे का या बैंकिंग होई एक्जाम है आपका आपने फर्म बघा उसके बाद में आगड़ सेट करा तरह को इस तरह से बहा है कि आपका वो टागड़ फुल्फिर हो गया आपका पैला एक्जाम खोगिया second अंग अपको गया आपकी जो जॉइनिंग हो गई तो आपका जो planning थी जो काम था वो क्या था गुद्फ गया था फ्रिक्ट था hit the nail on the head था जैसे planning करी उस जगे पर correct बोची बैट जाना इसको बोते हीट the nail on the head ठीक हा बच्चो अगर आप इस idioms की बहाफ पर आप श्टड़ी करते हैं, इस idioms फोकस करके श्टड़ी करते हैं, इस तरह के से कोई भी काम करते हैं, वो सक्सेस होगा, जरू नहीं कि आप SSE के एक्जाम जे रहे हो, लाइफ एक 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 से सब कुझ आता है मसलब आप ध्यान से फोकस करिए अपनी लाइफ पर जो भी गल्ती है उसका एकसप्ट करिए ठीक है अभी कुछ नपने मने बिताया था आपको अपनी गल्ती को मानिये जहां भी गलत कर रहे हो उस पर रोटिस करिये गल्ती करिये अगे से गल्ती नहीं होगी उसको लेकिया प्राणिक कर सकता हूं पहुत सरी चीजे है ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं इसमें हैंडे माउंथ हैंडे माउंथ का मतलब है लीव और अनली बेसिक नैसेसिटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटे हमको हवा चाहिए, air चाहिए, water चाहिए, food चाहिए, अधास a nest तो यहां पर इछ चीज्स पर हो प्रोक्ष्ट कपड़ मकान यह तीन चीज्या हमारी हिए हम प्रामनी स्टेजपे होते हैं हमको तीन चीज्स चाहिए तो यहां पर हम लोग बोलाउगे hand-to-mouth मतलब जरोत की चीज़ों पर ही खर्च करना उससे पातु खर्च ना करना क्या करता है? Hand to mouth अब जिसके पास पैसा होता है तो वो 15-15 बीबीज गाड़िया रखता है अपने पास में हर गाड़ी में रियर ड्रेवर लग होता है उसके पास में तो वो actually hand to mouth अड़ी कंडिशन नहीं है उसके Hand to mouth अड़ी कंडिशन होती है कि काफी कम खर्चों में बुजारा कर लेना ठीक है? चलिए आगे बढ़ते हैं Hit the bulk size To be exactly right about something or Achieve the best result possible Hit the bulk size मतलब तो target पे अपने निसान लगाना जैसर की कुस्समें पर हमने idiom देखा था रचो ठीक है? जैसर की यह था Hit the nail on the head या बुले आपको Hit the bulk size Hit का मतलब hit Hit का मतलब इस पे hit करो इस target पे hit करो इस साम को hit करो ठीक है? तो मतलब की अपना निसाना बिलकुँ सटीक लगाना अपना निसाना बिलकुँ निसाने पे लगाना इसको बोलते है Hit the bulk size चलिए आगे बढ़ते हैं Let the cat out of the bag Let the cat out of the bag To reveal the secret Carelessly or by mistake ठीक है? जैको इसमेनिंग क्या हुआ किसी की जो secret था ना परवाई इसे मतलब गलती से किसी को बता देना किसी दोस में आपको बढ़ बताए कि उसकी एक girlfriend थी या फिर कोई और भी बोच सता है कि ठीक है उसने exam में पाने लेयर में cheating करी थी या 12th class में उसने में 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 cheating करी थी आप दा बैग अभी कुछ ताइम पहले आपने देखा था इस पिल्स दा बेंस ठीक है तो ये सेम भाही है सेम ठीक है ना इसका उसका में दोनों का सेम है बस तो आप रागते कुछ रेता है तो दोनों का आप डेख सकते हैं बढ़ते हैं अगे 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 इडियम से ओर ओपन पैरा सड़ी ओपन पैंडोरास बॉक्स तो फाइंड आप देख रहें कि ये क्या कर रहा है ये अपने आपको पिंजरे में तोला सरबंद करके ये कर ना जाले में के अंदर बैठा हुआ है और सामनी ये खुले से भी कर रहा है पिक ले रहा है फोटो फीच रहा है तो यह तो यह क्या है ये ओपन पैंडोरास बॉक्स जैसे की एक्जामबल के तरफे में आपको बोलूगी पनोती पनोती नाम अपने सुना है न इसन चाहता कुछ और है होता कुछ और है बट वो गलत नहीं जाता बट उसके संक्या होता है वो गलत हो जाता है तो ऐसे परसन को बोलते है ओपन पैंडोरास बॉक्स अक्षिकमार की मुवी ही एक है उसमें वो बलब सोचता कुछ और है मुवी का नाम मुजी याद नहीं आ रहा है क्रीक तो में मतलब क्रीक तो में मतलब समझ से बलुकुल बहार हो इसनों बहुत सरह डाउड हो जो बाद अक के लियर ना हो अगर कोई ऐसा परसन आपकी गली में भुझ जाये आपके एरियमें आ जाये जिसके लैंगज मिनको अलग हो जो हिंदी नहीं बोलता हो तमील बोलता हो या तमील जैसे एरियमें को बंदा कंड़ बोलता हो ठीक है और कुछ टिपिकल पंजाबी होते है उनको जा लेंगज होती हो के लिए रहंको नहीं होती है अगर ऐसा इंसान आपके सामने कुछ पूछे तो आपके लिए क्या होगा मतलब कि मेरी समझ से ये बात काफी बाहर है sentence में आप देखिए I failed my commerce test It was all Greek to me देखिए आप simple meaning ही देखिए इसका meaning से बहुत सो clear हो जाएगा इस Greek to me का मतलब होता है कि समझ से बाहर जिसको समझना काफी मुस्किल हो आगे बढ़ते हैं Don't put all your eggs in one basket देखिए क्या होता है कि इकी basket में कभी हुए सारे egg, सारे अंडे नहीं रखने चाहिए इसका meaning आप देखिए जो इसका meaning दे रखा है Do not put all your resources in one basket मतलब जितने भी resources होते हैं उन्हों सबको इकी basket में मत रखिए इससे क्या होती है सम्मागना बढ़ जाती है सम्मागना किशिश की सम्मागना ओती है दुर्वरतना की ऐसे case में जैसे मैं आपको एक्सामपल साट कर दिखाता हूं कि आपको इना जैसे की business कर रहा है आपने business start करा आपने सारी लकाम आपने उसी में लगा दी अपने सारी property sale करके जो लुकान में रहते जब गरीवी रख करके या जो भी आपकी saving में थे सब आपने एक ही लिए पर लगा दी ठीक है आपने business करा business में profit loss कुछ भी हो सकता है लेकिन एक ही basket मतलब उसने अपने सारा पैसा लगा दिया अगर in case कुछ negative कुछ aspect generate हो जाते है और business कभी लॉस में जाता है तो क्या होगा उस case में उस case में क्या होगा वो इंसान पुरा दबा हो जाएगा तो हर चीज का कोई रभी alternate होना चाहिए ठीक है don't put all your आयक से इंडियो की वन basket का मतलब यह ही हुआ या फिर में आपको बोलता हूं कि ठीक है कि आप तैयार ही कर रहा है exam की आपने सब कुछ मेलब trial pass out अपने खरा और उसके बाद किसी exam पर focus कर रहे है 100% दे रहे हैं but side में कुछ नों को यासा option लगोगे अगर इनकेस यह जगा डंख से नहीं हो बाती है या इसका cut-off बहुत जाला जाता है आपको बास time बहुत काम है side में अपने आपको बैक आप लेकिशलो life में बच्चो आपके father का बीजैसर में पहले से अलडियार है तो उसमें छोट सब participate कर सकते हूं पढ़ाई के साथ पढ़ाई 3-4 गंटे कर लो 4-4 गंटे के पढ़ाई में कता हूं इनक है उसके पाद में अपने father के साथ अपना हाथ बढ़ाओ वहाँ से experience लो आपके बास के आओगा आपके एक side में अगर एक part आपका secure होगा एक backward आपका आपके पढ़ाई भी मज़ा आएगा ठीक है डर के साथ बच्चों पढ़ाई नहीं होती है अगर आप इस test के साथ पढ़ाई करते हैं तो नमबर आने के संबावना होत काम होती है हाँ अपना थोड़ा focus मना के चलो थोड़ा क्या बहुत मना के चलो तो ना होने में शायर भगवान की मरजी थी जो उसने आपको ये चित नहीं दी शायर भगवान आपको इससे कुछ और अच्छा चाहता हो ये तो नहीं कि आप सभी बच्चे की कंपटेशन की त्यारी कर रहे हैं हर इंडिया की एक पर्संट की जॉब पर आदा होगा कुछ लोग प्रैवर जॉब भी करते हैं कुछ लोग आप बिजयस भी करते हैं पैरों पर कड़े होते हैं जिम्मे तारे कोई दिल से नीवाते हैं तो एक्जाम ये सु कुछ नहीं है जर बहुत चुटा इक्जाम बच्चों को जाता है के लिए अगर आप L.A.C. के तैयारी हैं Min. Lat.C. के तैयारी हैं और काफी सीर्स तरीके से तैयारी कर रहे हैं तो बच्चों आपका एक्जाम कर रहा होगा लेकिन आप यह मसमझना कि कुछ बच्चे होते हैं कि काफी गलत कदम उठा लेते हैं एवजाम आने के बाद में, रिजट आने के बाद में लिवाता है तो काफी नेगेटिव होते हैं तो देखो वह भी नहीं करना कि अब पस्ताद होते हैं जब चिलिया जुबी खेत वाला मैंने पार्ट वन में एक दिया था ऐसे एग्जामबल आपको एडियम सा हो तो वैसा भी कुछ नहीं करना है आपको ठीक है बगवान ने अगर जरम दिया है तो इसके लिए के रोटी के इंतियां उपर लगम से का हमको इतना बना देगा कि हमको एक रोटी खाने के लिए हम आपको ठीक है ठीक है चलिए बच्चो बात बहुत अधीक हो रही है चलिए मैं आगे बढ़ता हूं अगरे कुछिंस क्यों आप समझ गए हूंगी डांट पुट और यॉर एक्स इन वन बास का मतलब क्या होता है तो आप भी कोई विजियो करते हैं तो आपने बास एक सेव का मुझा देता है एक एडियांस हमको इसमें कापी गिराई होती है चितुई उसको पहिचानो आगे बढ़़ो ठीक है चलिए बच्चो तु काल ये स्पेड ये स्पेड इसका मतलब होता है तुम्हारा बच्चो मैं बलंटिं स्पेच आउटिस सेखरी बात करें देखिए इसका जो में निक होता है बच्चो तू भी बुटली फ्रैंक इसको बोलते है मुफ़ट होना कुछ लोगो होते हैं मुफ़पे विकुछ साफ साफ बोल देते हैं ठीक है उसको बोलते हैं काफी मुफ़ट है उससे फरक नहीं पड़ता हैं इंसान को गुरा लगेग दाते ही श्ब्रैंशे को भी फीलिंग को हड्ハ कर र Lesut कि बूर लेते हैं तो सामने बाले को हुट तो होता है दिल पे लगती तो है और यह बात अगर बात उसके समझ में आ जाती है तो पुरी लाइफ दे बन जाती है जैसकि कभी कभी घर में घुश्री लोग होतें के बोल शुषिव कंदे के जो तरीके हैं वो अलबग अलब है दो भाई थे गर में और उसके मुपने को गुछा आया उसने दूरों अपने बच्च्च को बोल दिया तुम दूरों मरबाद हो तुम्हा ने बुस ने उसकता तो एक ने तो क्या करा जो बड़ा भाई था जो बड़ा वेटा था उनका तो उसने इसको रिसीब करा वही सेंटाज दोनों को सेम बोला लेकि रिसीब करने का तरीकर में कितना बड़ा फरत है वो मैं आपको दिखाना चाहता हूं चोटे बाई ने बोला अच्या ममी ने ऐसा बोला अब मैं कुछ करके दिखा हूंगा चोटे बाई कि आखे कुल गई दोनों ने अपना अपना एक टागर मारत का था एक्जाम देने बागा पहला पहला जो बड़े बाई था वो तिल का पहल गाने में लगा हुआ था विचार चोटे बहाला से ग्यान का पहाड बनाया वो आप सोचतों कि इसको मेलेगी तो कभी कभी होता है to call a spade a spade तो ऐसे person जो होते हैं हमारी आखे कोलते हैं कभी-कभी तो बुरा नहीं मानना चाहिए उनके बात होगा ठीक है? मुफट जो लोग होते हैं ठीक है? तो ऐसे लोग भी कभी लाइफ में हमारा काफी अच्छा रोल खदा करते हैं लाइफ में ऐसे लोग होने चाहिए तभी लाइफ इंजॉफूल बनती है ठीक है? बट डिपेंड करते हैं कि आप उनके बातों कैसे रिसीप कर रहे हो ठीक है? जैसे कि आपको त्यारी करते हैं दो साल या देड़ साल हो गया कि अपको टुझा बोलता है कि अब इक इतना बड़ेंगा तो यहां पर शूंआ पि बोला अब इक इतना बड़ेगा वो तो फ्रेंग था हो उसने बोल दिया कि हम आपको ब्ला रगया आप नहीं तो ब्लाव करते हैं तो सुनार दियो मेरे सामने मता ही दूकर में जिन्दरी में भाग जाने से ठीक है तो यह सब क्या है यह एक एग्जामबल के तौर पर मैं आपको सुझा रहा हूं मन का लेकिन थुदा साफ हो चले आगे बढ़ते हैं अगला कोश्यन नमगर 14 एडियम से हमारा 14 तू पूट इने नट शयर तू से इने प्यूबर्स और तू मेक संथिंग कोंसाइस इसका जो मतलब बच्चो मैं आपको बताऊं कि इसका मतलब एगसर होता है कि सारांस सोगष एडिक है? प्रिसाइस इसको पोलते हैं कि सी बड़ी सी बात को चोड़स ने आयाए था कुछ लोह भात को बहुते हमाते हैं नगी यह क्या होते हैं यह बात को स्टिक बोलते हैं बड़ी बात को छोड़ी रूप में बोलते हैं कि हाँ नमस्कार मैं आज आपके सामने ये अपना प्रबोसर लेने आया था पर पोसर के बाड़ा थोड़ा सा इंट्रिक्शन देगा ठीक है और उसका बेनेफिट बताएगा और उसका क्या कि हानी होंगी बताएगा ठीक है ये रखना ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं अगला ये है तुब मुव एवन एंड अर्थ तू एग्जर्ट आल एफ़र्ट्स इसको जो बच्चों बोलेंगे हम लोग बोलेंगे जमीन और आस्मान आर्थ का मसल्द जमीन हो गया एवन का मतलब स्वार्द आस्मान हो गया इन जो हम एक कर देते हैं तो इसका मसल्ब क्या हो गया उसने पूरी महनत कर दी उसने जमीन आस्मान एक कर दिया वो टार्गेट वो गोल एचीव करने के लिए जिसे कापी सारे बच्चे होते हैं हम देखते हैं कि या ठीक है पढ़ना है पढ़ना है 12 क्रास में एक्ति परसंट अपने गोल को प्राप्ट करने के लिए जेसे कि आप थे कैने क्या सारे रहे हम कंपरिटिशन कंपरिशान की हैं तो एसे coal पना बंचल अस्ता है कि आ इसे को अपने गोल करने के लिए ऑकर सेट अगर आप सच में आसे कर रहे हैं, तो बच्चों आपका exam क्रेक होना वह जरूरी है, भग पका exam क्रेक होगा, लेकिन जिख विचों, थोड़ा से बहुत ज़रूरी है, अरचिल में, आप सुवेश साम जमीन आसमा रेक करने में लगे हो है, मतलब बहुत ही dedication, बहुत तरीके से बढ़ रहे हो, लिए अपनी डाइट पे ध्यान देना, कि यो पड़ते समय डाइट का इंपॉट्टेस रोल होता है, अपने खान पान में ध्यान देना, अपनी नीम प्रॉपर सोना, यह रिए कि आप 3 गंटे सो रहे हो, 4 गंटे सो रहे हो, हाँ, टाइम काम है, पता है, चाहे दो पढ़ें लेकिन उसको मैक्सिम हो रिवाइस करते जलिए हैं, डिवाइस जरूर करें, रिविजन जरूर करें उस नोट्स का उने, चाहे वो आप इसका नोट्स बना रहे हो, या फिर आप कुछ भी सब्जेक्ट कहीं से बढ़ रहे हो, ठीक है, पहले तो अपना इस बादा समय देना आपको पढ़ाई में, तो बैलेस बना के चलना है, ठीक है, हर चीज में बैलेस जरूरी होता है, बॉड़ी में भी अगर आप खाना खा रहे हैं, सुबह साम अगर मैं आपको पर आपको प्रेवला आपको तो बैलेस का आप हो जाएगा, जो पाकी जो प्रोटीन होते हैं, बहु कहां से आएंगे भई, तो इसी तरह से नीम, डाइट, और पढ़ाई, क्वालिटी के साथ में, छोड़ी जोड़ी गोल सेट करना है, इस तरह से भी स्टेड़ी करना है, तो बच्चो इसी के सांथ मैं ये वीडियो करता हूं, ये पिसमात, अगर तो टाइम पे वोची हिट हो जया, मतलब टाइम पे वोची आपको याद आ रहा है, यान वही है तो एक्जाम में काम आए, बहु ग्यान किस काम का, कि जो आपके एक्जाम में काम ना सके, आपने सुबह सांब कल्टिनुए, इडियों पढ़ा, एक आइडम पढ़ा, और य पर रोरी देड करना, ट्यक है, अगर आप सुब्स्क्राइब कल रेते हैं, तो आप से कल मैं चल्द मिलूंगा एक नए वीडियो के साथ में, ट्यक है, और जोई-ने पर यथे सब्सक्राइब करना है, तु बहु दो दाडा सुब्सक्राइब ना करें, ट्यक है, चलेए — मे पीने पे अपना पूरा ध्यान देना, लंच को जाया दिलिया मत करना पड़ते जम्हें, चाहिए, ओके, बाई, टेक केल, और देन, ओल देश्ट.